यूपी पुलिस का सब इंस्पेक्टर बना गरी बच्चों के लिए मसीहा फ्री में दे रहे हैं बच्चों को सिक्षा आज हम आपको एक ऐसे व्यक्ति के बारे में बताने वाले हैं जो भले ही पेशे से एक पुलिस बाला हूँ लेकिन समाज के लिए वो जिस तरह का काम कर रहे हैं वो वाकिई एक मिसाल और कापिले तारीफ है दरसल हम बात कर रहे हैं मुत्रप्रदेश के राम नगरी आयोध्या से सब इस्पेक्टर रंजीत यादव की जो अपनी पुलिस की नौकरी के साथ साथ गरीब बच्चों को फ्री में सिक्षा देने का काम भी कर रहे हैं आपको बता दे कि अयोध्या के पुलिस महाने रिक्षत कारले में तनाथ सब इस्पेक्टर रंजी यादव ने खुर्जा कुर्ण के पास जैसिंग वाट के मलीन बस्ती के गरीब असाहे और भिक्षा वित से जुड़े बच्चों को निशुल के सिक्षा दे रहे हैं भले ही उन बच्चों के पास पढ़ने के लिए ना कोई छत है ना कोई टेबल और ना कोई चियर लेकिन उन गरीब और असाहे बच्चों के पास है कि ऐसा गुरू जिसने उनके हातों से भीक कटोरा लेकर पढ़ने के लिए और उज्वल भविशे बनाने के लिए हातों में किताब पकड़ाई है आपको बता दे कि यहाँ पर पढ़ने वाले अधिकतर बच्चों के माता-पिता गरीब है और वे भीक मांगने का काम करते हैं ऐसे में रंजीत यादव ने केवल इन बच्चों का नहीं बलकिन के माता-पिता का भी खयाल रखा है वे उन्हें सिक्षा, स्वचिता और नशामुक्ती के पती जागरूप भी करते हैं इसके साथ ही रंजीत उन गरीब बच्चों को हर समब मदद देने की भी कोशिश करते हैं जैसे कि बच्चों के लिए कौपी किताब और पैन-पैंसिल इस खुले स्कूल में करीब 25-30 बच्चे पढ़ते हैं रंजीत यादव ने बताया कि वे पिछले 4-5 महिने से इन बच्चों को पढ़ा रहे हैं उन्होंने इस स्कूल का नाम अपना स्कूल रखा है यहां पढ़ रहे, बच्चοंने बताया कि उन्हें यहां पढ़ना अच्छा लगता है इसलिए वे हमेश्या यहां आते हैं बच्चोंने यह भी कहा कि वे आगे पढ़ना भी चाते हैं और उनको स्कूल जाने का भी काफी मन है अब आपको बताते हैं बच्चों को फ्री में शिक्षा देने वाला कौन है सब इंस्पेक्टर रंजीत यादब। अब आपको फ्री में शिक्षा देने का और जनसेवा का काम भी कर रहे हैं। फिलाल के लिए इस रिपोर्ड बस इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों से जोड़े रहने के लिए जोड़े देश इतनी उसके साथ। धन्यवाद।